नमस्कार किसान साथियों, आपके अपने YouTube channel Rochak agriculture पर एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे धान की फसल में अधिक किल्लों के लिए यूरिया खाद के साथ आप लोगों को कौन सी दो खादों का प्रयोग करना है जिससे आपकी धान की फसल में रिकॉर्ड तोड़ किल्ले निकलेंगे। अगर आप लोग हमारे YouTube channel पर नए हैं तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करिए और अपने आस पड़ोस के किसान भाइयों को शेयर करिए, जिससे यह जानकारी उन किसान भाई लोगों को भी मिल सके जो अभी तक हमारे YouTube channel पे नहीं पहुंचे हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, अगर आपने धान की कम अवधि वाली फसल लगाई 120 से 125 दिन वाली, तो आपको यूरिया की मात्रा 10 से 15 दिन के अंदर आप लोगों को धान की फसल में प्रयोग करना है। अगर आपने लॉन्ग ड्यूरेशन वाली धान की फसल उगाई है जो 140 से 150 दिन में पकने वाली होती है, तो उसमें यूरिया 15 से 25 दिन के अंदर आप लोगों को डाल देनी चाहिए। किसान भाइयों, यूरिया की मात्रा की बात करें तो ना तो हमें धान की फसल में यूरिया की मात्रा को ज़्यादा देना है ना कम देना है। अगर हम अपनी धान की फसल में यूरिया की मात्रा को ज़्यादा दे देंगे तो जो हमारे धान का पौधा होता है जल्दी से ग्रोथ करेगा और जब तक बाली आएगी वह गिर जाएगा। इसलिए हम लोगों को सीमित मात्रा में यूरिया प्रयोग करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं धान में यूरिया की मात्रा हमको कितनी देनी है। धान में यूरिया की मात्रा की बात करें तो 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के लिए पर्याप्त रहती है। और हम कुछ खास दो खादों के बारे में आप लोगों को बताने जा रहे थे, उसको ध्यान से आप लोग सुनिएगा। उनमें से एक आती है सागरिका। सागरिका एक प्रकार का सूक्ष्म पोषक तत्व होता है। इसमें सभी प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी धान की फसल की ग्रोथ और हरियाली और अनेक प्रकार के रोगों से छुटकारा दिलाता है। सूक्ष्म पोषक तत्व इसलिए आवश्यक होते हैं, जिस प्रकार से हम लोगों को अलग अलग प्रकार के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से पेड़ पौधों को भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है। अलग अलग माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देना संभव नहीं होता, इसलिए हम लोग इस सागरिका का प्रयोग करेंगे। इसमें सब एक साथ सूक्ष्म पोषक तत्व पाए जाते हैं। सागरिका का प्रयोग करने से जो हमारी धान की फसल होती है उसको एक साथ सभी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, जिससे हमारी धान की फसल हरी भरी बनी रहती है। सागरिका की मात्रा की बात करें तो 6 से 8 किलोग्राम प्रति एकड़ पर्याप्त रहती है। दूसरी जो खाद थी जिंक सल्फेट। किसान भाइयों, आपको 33% वाली जिंक सल्फेट लेनी है और जो हमने सागरिका आपको बताया है इसको लेना है। आपको इस दोनों को और यूरिया को साथ में तीनों को एक साथ मिलाकर अपनी जो धान की फसल है उसमें आप लोगों को इसको टॉप ड्रेसिंग करना है। जो जिंक सल्फेट है इसकी मात्रा की बात करें, इसको भी 6 से 8 किलोग्राम आप लोगों को प्रति एकड़ धान में प्रयोग करना है। जिंक सल्फेट डालने से आपकी जो धान की फसल होती है उसमें रोग प्रतिरोधी क्षमताएं बढ़ जाती हैं, जिससे जो हमारा पौधा होता है स्वस्थ बना रहता है। तो किसान भाइयों, हम आपको बताते हैं कि पहली यूरिया के साथ जिंक सल्फेट और सागरिका मिलाने से क्या फायदा होता है। किसान भाइयों, पहली यूरिया के साथ जिंक सल्फेट और सागरिका मिलाने से आपकी जो धान की फसल है हरी भरी बनी रहेगी, इसमें कोई रोग नहीं लगेगा, अधिक से अधिक किल्ले निकलेंगे और अधिक से अधिक फुटाव होगा, जिससे आपकी धान की फसल जो है तेज़ी से ग्रोथ करेगी और आपको अधिक उत्पादन होगा और अधिक मुनाफा भी होगा। इसलिए आप लोग इस प्रकार से आप लोग अपनी धान की फसल की देख रेख करें। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।